हाँ जी, कैसे हैं आप सब? तो बहुत बहुत स्वागत है आज की कॉर्पोरेट न्यूज में। सबसे पहले तो आपको स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो आज की कॉर्पोरेट न्यूज में हम इंटरनेशनल होने जा रहे हैं थोड़ा, क्योंकि आज की खबरें नेशनल कम इंटरनेशनल ज्यादा हैं। अच्छा, देखते हैं कौन कौन सी, हालांकि कहीं ना कहीं भारत से रिलेटेड है फिलहाल। <clears throat> तो आज की कॉर्पोरेट न्यूज में हमारे पास क्या क्या है? आज की कॉर्पोरेट न्यूज में हमारे पास Starbucks के ऊपर न्यूज है, फिर कुछ कोविड से रिलेटेड कुछ न्यूज है, फिर उसके बाद गूगल से रिलेटेड कुछ न्यूज है हमारे पास, एंड कॉफी डे से रिलेटेड कंटिन्यूएशन में है, जो कैफे कॉफी डे के हम लोग पिछली सीरीज के अंदर हम लोगों ने कवर किया था। <laughs> चलिए जी, ये अगेन जो लोग भी पहला पहली बार इस न्यूज़ को देख रहे हैं उन सभी के लिए ये न्यूज़ यूजफुल है, सभी के सभी सीए, सीएमए, सीएस करने वाले स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि जो कुछ भी आप लॉ के अंदर, जो कुछ भी आप अपने थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स के अंदर पढ़ते हो, ये सब उसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन यहाँ पर आप देख रहे हो कि कैसे होता है, किस तरीके से वो चीज़ें प्रैक्टिकली अप्लाई होती हैं, इन सब चीज़ों को आप प्रैक्टिकली अप्लाई होते हैं यहाँ पर देख रहे हो। ठीक है, तो आज की कॉर्पोरेट न्यूज शुरू करने से पहले हम लोग सबसे पहले सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट न्यूज CA Final के सभी स्टूडेंट्स के लिए। अच्छा, CA Final के सभी स्टूडेंट्स ध्यान दें, जिस चीज का मैं काफी टाइम से बोल रहा था, आईबीएस, आपका paper number six IBS, paper number six जो कि ओपन बुक एग्जाम है, जहां पर लॉ जो है 28 मार्क्स का आना है। तो इसका बैच अलोंग विद बुक्स, क्योंकि इसका इस बैच को अगर विद बुक्स लॉन्च ना किया तो कोई फायदा ही नहीं है। तो अलोंग विद बुक्स तीन बुक्स होंगी, जिनमें से एक केस स्टडी बेस्ड बुक है और बाकी दो अलग बुक है, कंटेंट बेस्ड बुक्स हैं। पेपर में आपको वही दो बुक्स लेके जानी है जो कंटेंट वाली है। केस स्टडी बुक भी आपको ले जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हालांकि वो केस स्टडी बुक इस लायक आपको बना देगी कि इंस्टीट्यूट की केस स्टडी को हम सॉल्व कर सकेंगे। 53 केस स्टडीज इंस्टीट्यूट ने लॉन्च की है, वो सारी की सारी इस बैच के अंदर कवर की जाएंगी। ये बैच अब ऑन है, आप इस बैच को अलोंग विद द बुक्स ले सकते हैं। तीन महीने की वैलिडिटी में 50 आवर्स के अंदर यहाँ पर पूरा सिलेबस आईबीएस से रिलेटेड कवर किया गया। आप जानते हो इंटीग्रेटेड बिजनेस सॉल्यूशन में 28 मार्क्स का अराउंड लॉ आना है। ठीक है जी, तो ये पेपर हमारा कवर है एंड uh, इस पेपर को अब आप ले सकते हो। ये ऑन है Amit Popli classes, Amit Popli classes dot com की वेबसाइट से ये आप पेपर ले सकते हो। अच्छा, जिन भी बच्चों ने, दोबारा बोलता हूं, जिन भी बच्चों ने ऑलरेडी मुझसे चाहे कोई भी बैच लिया हुआ है, चाहे कॉन्सेप्चुअल बैच लिया हुआ है, चाहे कॉम्पैक्ट बैच लिया हुआ है, कोई भी बैच जिन्होंने लिया हुआ है, उन सब के लिए ये बैच कॉम्प्लीमेंट्री होगा। ये सब कॉम्प्लीमेंट्री होगा, मतलब जिन्होंने भी लिया है उन सब के लिए कॉम्प्लीमेंट्री होगा। ठीक है, तो एसपीओएम की क्लासेस लेने वाले सभी के सभी स्टूडेंट ध्यान कर लें, आपको कुछ भी दोबारा परचेज करने की जरूरत नहीं है, ये आईबीएस आपके लिए कॉम्प्लीमेंट्री है।
ठीक हो गई इतनी बात। चलिए इस बैच में मैं एक और कोशिश भी करूंगा, और वो कोशिश क्या होगी कि जो आईबीएस के अंदर ऑडिट है वो भी अराउंड 12 से 14 मार्क्स का आ रहा है, तो वो 12 से 14 मार्क्स के लिए रेलेवेंट जो पोर्शन होगा ऑडिट का फाइनल ऑडिट में, वो भी मैं कवर करने की कोशिश करूंगा। आ, थोड़ा सा टाइम अवेलेबिलिटी के ऊपर डिपेंड करेगा, शायद उसके पोर्शन थोड़ा सा लेट आए, बट वो पोर्शन भी कवर करने की कोशिश करूंगा मैं। ठीक है, चलिए, ताकि आपका टोटल मिला के इस बैच के अंदर कवरेज जो है अराउंड 42 मार्क्स की हो जाए, ऑडिट प्लस लॉ दोनों हो जाए। मगर टाइम अवेलेबिलिटी के अनुसार थोड़ा सा सितंबर में वो क्लासेस आएंगी ऑडिट की, ये मान के चलना, कहीं ऐसे ना हो बैच लेते ही आप कर जाओ कि ला भाई ऑडिट की क्लासेस, नहीं नहीं ऐसा नहीं, वो सितंबर 15 सितंबर के बाद आएंगी मान के चलना। चलिए, तो आज की अब हम कॉर्पोरेट न्यूज शुरू करते हैं। आज की हमारी कॉर्पोरेट न्यूज में सबसे पहले हमारे पास कॉर्पोरेट न्यूज है कैफे कॉफी डे को लेकर। कैफे कॉफी डे, हाँ जी, हम जानते हैं पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि इस कंपनी को आ, जिसे मालविका हेगड़े चलाती थी, अब इस कंपनी को इंसॉल्वेंसी में एडमिट कर लिया गया। क्यों? क्योंकि इसके जो फाइनेंशियल क्रेडिटर्स हैं, फाइनेंशियल क्रेडिटर मतलब जिन्होंने लोन दिया होता है ना, उन्हें फाइनेंशियल क्रेडिटर कहते हैं। तो उन्होंने non payment of their loan के खिलाफ एप्लीकेशन फाइल की थी। एप्लीकेशन एनसीएलटी के अंदर एडमिट हो गई और कंपनी इंसॉल्वेंसी के अंदर चली गई। बट फिलहाल <coughs> मालविका हेगड़े ने इस जो इंसॉल्वेंसी की एप्लीकेशन एडमिट हुई है इसके खिलाफ एनसीएलटी के एडमिशन के खिलाफ एनसीएलएटी में अपील फाइल की है। और उन्होंने कहा है कि ये जो एप्लीकेंट है जिसने एप्लीकेशन फाइल की है, जिसका नाम है आईडीबीआई ट्रस्टीशिप, ये आईडीबीआई ट्रस्टीशिप जो कि आईडीबीआई ने डिबेंचर्स की फॉर्म में पैसा दिया होगा, और जब आईडीबीआई डिबेंचर्स की फॉर्म में पैसा देता है तो डिबेंचर होल्डर के बिहाफ पर एक डिबेंचर ट्रस्टी होता है, ये आप सब जानते होंगे। तो डिबेंचर ट्रस्टी ने केस किया है। <clears throat> Malvika Hegde जी का कहना है कि डिबेंचर ट्रस्टी तो एंटाइटल्ड नहीं है ना एप्लीकेशन फाइल करने के लिए। अब CA Final के वो सभी बच्चे जो कि एसपीओएम का एग्जाम देते हैं, वो सभी के सभी बच्चे रिकॉल करेंगे अपनी मेमोरी में। सेक्शन 7 के अंदर क्लियर कट लिखा हुआ है कि application can be submitted either by the financial creditor itself और जॉइंटली और an authorised representative as well. Authorised representative पे एक नोटिफिकेशन है जिसमें लिखा है कि ट्रस्टीज भी एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं, ट्रस्टीज एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं उस नोटिफिकेशन के मुताबिक। तो यहां पर इस एप्लीकेशन को, मतलब जो हेगड़े जी ने, मालविका जी ने फाइल की है, वो मेंटेनेबल ही नहीं थी। बट एनसीएलएटी ने सरप्राइजिंगली उस एप्लीकेशन को मेंटेन करते हुए इसके ऊपर प्रोसीडिंग्स पे रोक लगा दी है।
और कहा है कि हमें दोबारा देखने दो मामला कि क्या है। हालांकि ये रोक डिसमिस हो जाएगी, पक्की बात है, और कंपनी एनसीएलटी में एडमिट होगी, ये पक्की बात है। और मुझे तो ये नहीं समझ आया कि क्यों रोक लगाई है, बट डेफिनेटली जजेस के शायद अपने अपना कुछ कारण होगा जो कि अभी हम यहाँ बैठे नहीं जांच पा रहे। बट फिलहाल अपने कॉन्सेप्ट को रिकॉल करो जो आपने आईबीसी के अंदर सेक्शन सेवन के अंदर किए हैं। तो एप्लीकेशन ट्रस्टीज के द्वारा मेंटेनेबल है, बिल्कुल मेंटेनेबल है, तो एप्लीकेशन के अंदर कोई दिक्कत नहीं है। अब एनसीएलएटी का क्या व्यू है, क्यों उन्होंने ऐसा किया, you never know, वो कह रहे हैं अगली हेयरिंग पे देखेंगे वो। चलिए जी, फिलहाल अभी एज ऑफ now stay लगा दिया गया है कैफे कॉफी डे के इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग्स पर, ठीक है जी। <clears throat> अब आते हैं एक अगली न्यूज पर। अगली न्यूज है भारत में जन्मे, भारत में पले बड़े लक्ष्मण नरसिम्हा जी को लेकर। लक्ष्मण नरसिम्हा जी आप जानते होंगे शायद ये Starbucks के सीईओ थे अभी तक। Starbucks कहाँ की कंपनी है? हाँ जी, जरा फटाफट लिखेगा, फटाफट लिखेगा यहां पर नीचे कमेंट बॉक्स में लिखेगा Starbucks कहाँ की कंपनी है। मैं हिंट देता हूं, वो देश भारत का सबसे अच्छे देशों में से चल रहा है। एक और हिंट देता हूं, वो देश आजकल युद्ध के अंदर गया हुआ है। अब आपको ढूंढना है कि Starbucks का जन्म कहाँ हुआ था, ठीक है। चलिए <laughs> कमेंट लिखना। अच्छा, आज इस वीडियो के लाइक का टारगेट है 1000। पिछली बार मैंने 500 कहा था, आपने 1500 कर दिए, आज 1000 का टारगेट है। देखते हैं आप कितने लाइक्स मारते हैं आज इस पर, ठीक है। तो चलिए फिलहाल लक्ष्मण नरसिम्हा जी को Starbucks के सीईओ से हटा दिया गया है और एक साल के अंदर अंदर ऐसा कर दिया गया है। ये कोई छोटी मोटी हस्ती नहीं थे, थर्टी इयर्स का कॉर्पोरेट एक्सपीरियंस था इनके पास। मैकेंजी से मैकेंजी के सीनियर कंसीडर्ड किए जाते थे, बट इन्हें एक साल भी नहीं करने दिया गया काम और हटा दिया गया है क्योंकि कंपनी की turnover year on year three percent decline हुई है। कंपनी की सेल्स यूरोपियन कंट्रीज में, चाइना में खासकर काफी गिरी है, तो जिस वजह से इन्हें हटा दिया गया। अच्छा, अब इनकी जगह किसे लाया गया? एक ऐसे व्यक्तित्व को जो एकदम यंग जनरेशन से उभर कर आ रहा है, जिसका नाम है ब्रायन निकॉल। अब ब्रायन निकॉल आज की डेट में कहां है? आज की डेट में ये चिपटोले सॉरी चिपोटले मैक्सिकन ग्रिल, ये एक आउटलेट्स हैं और इनके कर्ता धर्ता हैं। और इनके बारे में एक बड़ी बात मशहूर हो रही है जो रिसेंटली अभी सुनने में आ रहा है कि ये बंदा जिस कंपनी पे चला जाता है उस कंपनी को सुपर प्रॉफिटेबल बना देता है। तो जैसे ही ब्रायन निकॉल के आने के न्यूज आई तो वर्ल्ड वाइड Starbucks के शेयर्स ने बढ़ना शुरू कर दिया और बट परंतु चिपोटले के शेयर्स लगातार डाउन जा रहे हैं जब से न्यूज आई है। चलो खैर आगे देखते हैं कि चिपोटले से आने वाले निकोल साहब आगे चलकर क्या करते हैं, बट फिलहाल Starbucks ने इन्हें अपना सीईओ आज के डेट में बना दिया है। चलिए और आगे बढ़ते हैं। तो Starbucks की न्यूज मैंने किस लिए कवर की, क्योंकि कहीं ना कहीं भारत से कनेक्टेड थी, ठीक है। अगली न्यूज मैं गूगल की कवर करने जा रहा हूं क्योंकि उसका भी कनेक्शन कहीं ना कहीं भारत से है। अच्छा कैसे है, चलिए देखते हैं। अभी रिसेंटली एक न्यूज आपने देखी कि Reliance इंडस्ट्री 42,000 एम्प्लॉइज को ले ऑफ कर रहा है। कई लोगों ने कहना शुरू भी किया कि भाई 5,000 करोड़ आपने अपने बच्चे की शादी में लगा दिए और बयालीस हजार एम्प्लॉयज को आप ले ऑफ कर रहे हो, और अगर हर एम्प्लॉय की सैलरी पचास हजार रुपये भी होती तो दो साल तक इनका घर चल सकता था। ऐसे समय पर जब समय पूरे संसार के लिए बड़ा बुरा चल रहा है और विश्व मंदी की तरफ जा रहा है धीरे धीरे, तो उनके इस, उनके इस जो ये करने जा रहे हैं डिसीजन पर कई सवालिया निशान भी उठाए गए। <laughs> बट फिलहाल एक और न्यूज भी आपने सुनी होगी कि Reliance का जो जीडीपी है, Reliance का जीडीपी कह रहा हूं, Reliance का जो ओवरऑल शेयर है हमारी जीडीपी में वो अराउंड टेन परसेंट है। भारत की इकोनॉमी का टेन परसेंट, भारत की जीडीपी का टेन परसेंट केवल Reliance फैमिली के पास है। यानी कि ये फैमिली अपने आप में भारत में इतनी बड़ी हो चुकी है, ठीक है। तो अब आपके दिमाग में एक चीज आई होगी कि क्या हमारे देश में कोई कानून है कि इस तरीके से अगर कोई कंपनी इतनी बड़ी हो जाए तो क्या उसका कुछ किया जा सकता है? हाँ, हमारे देश में कानून तो है। वो क्या है? वो कानून है हमारे एक एक्ट के अंदर जिसका नाम है कंपटीशन एक्ट। कंपटीशन एक्ट में सेक्शन 31 है जो कहता है कि अगर कोई एंटिटी बहुत जरूरत से ज्यादा बड़ी हो जाए तो फिर उसे तोड़ दिया जाएगा डिफरेंट एंटिटीज के अंदर अंदर। अब आपका अगला सवाल, तो सर हम हमने क्या इस सेक्शन को कभी यूज किया है? नहीं। क्या हम यूज करेंगे कभी? मुझे लगता नहीं। अभी हम इतने मैच्योर नहीं हुए कि हम यूज कर पाए। तो फिर मगर यूएसए पक्की बात है मैच्योर है। क्यों? क्योंकि उनका प्लान है गूगल को तोड़ने का। वो प्लान कर रहे हैं गूगल को तोड़ने का। जैसे Reliance भारत में मोनोपोली रखता है, वैसे ही गूगल यूएसए में पूरी मोनोपोली तो रखता ही है, वर्ल्ड में जहां जहां गूगल है उस कंट्री में इसकी सर्च इंजन में मोनोपोली है। यूएसए गवर्नमेंट सीरियसली कंसीडर कर रही है प्रपोजल कि जहां पर गूगल को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाएगा, दो अलग अलग companies बना दी जाएंगी और दोनों companies के अलग प्रोफेशनल मैनेजमेंट बना दिए जाएंगे। एक पोर्शन होगा उसका क्रोम, गूगल क्रोम जो होता है ना वो, और एक, एक जो एंड्रॉइड वर्जन है ना उसके लिए एक अलग कंपनी खोल दी जाएगी। दोनों companies को आपस में कंपीट कराया जाएगा और दोनों प्रोफेशनल मैनेजमेंट होगा।
एक्चुअल में भारत में एक कल्चर है, वो क्या कि राजा का बेटा ही राजा बनेगा। अभी इस कल्चर से निकलने में हमें बहुत टाइम लगेगा और नारायण मूर्ति जैसे लोगों की जरूरत पड़ेगी जिन्होंने अपने बेटे को अपनी सत्ता नहीं सौंपी किसी भी हालत में, कहा कि मेरा बेटा अगर टैलेंटेड है तो खुद वो सत्ता पे काबिज होगा। तो यानी कि उन्होंने कहा अगर जो टैलेंट होगा, टैलेंटेड होगा वो अपने आगे बढ़ेगा। बट ऐसे लोग भारत में मिलेंगे कहाँ, बहुत कम है। क्यों? क्योंकि हर व्यक्ति अपनी सत्ता अपने पुत्र को, अपनी पुत्री को ऐसे ही दे के जाना चाहता है। तो भारत में जो प्रोफेशनल मैनेजमेंट वाली कंपनी है, प्रोफेशनल मैनेजमेंट वाली कंपनियां ऐसी कंपनियां होती हैं जहां पर प्रमोटर्स की स्टेक ज्यादा नहीं होती, प्रमोटर्स अपनी स्टेक ज्यादा नहीं रखते। आज का अगला होमवर्क, एक और सेकंड होमवर्क। आप पहला सवाल तो ये है कि आप लोग ये बताएंगे Starbucks कहां से पे जन्मा। दूसरा सवाल, ये मुश्किल सवाल है मगर देखना है मुझे, आपसे रिसर्च करवानी है थोड़ी सी। दूसरा सवाल ये है कि प्रोफेशनल मैनेजमेंट में प्रमोटर की मैक्सिमम होल्डिंग कितनी हो सकती है? आप लोग इसका सही जवाब देंगे। मेरा जवाब आपको कमेंट में मिल जाएगा लास्ट में कि हाँ जी क्या है, आप मेरा जवाब वहां पर ढूंढ सकते हैं। इन इनफैक्ट मैं डिस्क्रिप्शन लिंक में दे दूंगा कि करेक्ट आंसर डिस्क्रिप्शन लिंक में, ठीक है। बट पहले आज आप जवाब देंगे कि प्रमोशन प्रमोशनल सॉरी प्रोफेशनल मैनेजमेंट में प्रमोटर्स की मैक्सिमम होल्डिंग कितनी हो सकती है, यह देखना है आपको as per the SEBI regulations, ठीक है। चलिए हिंट भी दे दिया है, तो आगे बढ़ते हैं। तो फिलहाल गूगल को ब्रेक करने की बात की जा रही है, यूएसए गवर्नमेंट सोच रही है। भारत में क्या ये पॉसिबल है? मैं कहूंगा लगता नहीं, अगले कई साल तक तो मुझे नहीं लगता, 10-15 साल तक भी मुझे नहीं लगता कि हम इतनी मैच्योर इकोनॉमी अभी बनने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज की हमारी अगली न्यूज, यार मैं खुद उस उदास हूं इस न्यूज को लेकर कि ये मैं क्या सुन रहा हूं। सुन क्या रहा हूं <clears throat> कि कल और आज में चाइना के अंदर, साउथ कोरिया के अंदर और जापान के अंदर ऐसे शेयर्स जो कि कोविड में बड़े थे, जो कि कोविड के किट्स बनाते हैं, अचानक से इन शेयर्स में सर्ज होना शुरू हो गया है, अचानक से तेजी आनी शुरू हो गई है। और ये तो तेजी दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बीस के बाद पहली बार दोबारा से वापस लौट रही है। आप जानते हैं कल ही वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन में एक और इमरजेंसी, मेडिकल इमरजेंसी डिक्लेयर की है, क्योंकि एक नए तरीके का वायरस जो है वो आ रहा है। तो इसको देखते हुए पता नहीं कहां संसार कहां जा रहा है, एक तरफ युद्ध, एक तरफ ऐसे ऐसे महावायरस, तो मतलब कहां जा रहा है। तो ये अच्छी खबर तो नहीं है, बट फिलहाल अभी भारत में ऐसा कुछ नहीं हुआ है। भारत में ऐसी कंपनियों में कोई मूवमेंट नहीं देखने को मिला है, तो मतलब भारत के ऊपर खतरा कम है। बट एमपॉक्स नाम की जो एक बीमारी है जिसको लेकर वर्ल्ड काफी चिंतित हो रहा है, जो कि एक सौ इक्यावन देशों में शायद फैल चुकी है, उसके कुछ केसेस अब भारत में भी आना शुरू हो गए हैं। तो गोइंग फॉरवर्ड देखते हैं क्या होता है, and hope for the best कि शायद कि संसार सही रहे। बट uh, इस समय पर मेरी एक ही सजेशन आप लोगों से है, आपकी फैमिली से भी है, वो ये कि कुछ अगले कुछ समय तक सेविंग्स पे ज्यादा ध्यान देना, सेविंग्स पे आने वाले कुछ समय तक सेविंग्स पे ज्यादा ध्यान देना। ये समय थोड़ा अजीब है अगले एक डेढ़ साल का, तो ज्यादा से ज्यादा ध्यान सेविंग्स के ऊपर देना रादर देन लेविश एक्सपेंडिचर के, खासकर फॉरेन टूर्स वगैरह के। मगर जो अफोर्ड कर सकते हैं उन्हें जरूर जाना चाहिए, बिल्कुल जाना चाहिए। और अगर आप मगर बाकी बाकियों को मैं ये सजेशन दूंगा कि हो सके टूर्स भी करने हो तो देश में करना, डोमेस्टिक इकोनॉमी में करना, रादर देन और देशों की मदद करने के अपने देश की मदद करना, ठीक है। और सेविंग इस टाइम ज्यादा से ज्यादा प्रमोट करना। तो ये आज का मैसेज था मेरा, बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही अगली कॉर्पोरेट न्यूज के साथ हम जल्द ही मिलेंगे। अगेन स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। Thank you, bye bye, take care. और आज दो सवाल पूछे हैं, दोनों का जवाब प्लीज मुझे देना। डिस्क्रिप्शन लिंक में आप करेक्ट आंसर पा जाएंगे। Thank you, bye bye.